Hello everyone, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Alphabet Coaching Centre में। आज तारीख है आपका 8 फरवरी, 8 फरवरी 2024 से जो भी आपके करंट अफेयर के क्वेश्चन बनेंगे इस वीडियो में हम जानने वाले हैं। आपसे छोटा सा निवेदन है, आगे बढ़ने से पहले अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और जरूर कीजिएगा और बेल आइकन को ऑन जरूर कर लीजिएगा और अपने दोस्तों को भी शेयर जरूर कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं अपने पहले क्वेश्चन को। पहला क्वेश्चन देख लीजिए क्या कह रहा है कि पहला क्वेश्चन है आपका, हाल ही में भारतीय एल्बम ने ग्रैमी अवार्ड 2024 जीता है। तो यहाँ पे आप चार ऑप्शन देख सकते हैं, तो चारों में से एक ऑप्शन सही हो जाएगा आपका। कौन सा आपका? This moment. This moment को ग्रैमी अवार्ड से सम्मानित किया गया है। और देखिए ग्रैमी अवार्ड 2024 के बारे में हम जान लेते हैं थोड़ा सा, थोड़ा सा क्या, जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। आयोजन इसका कहाँ हुआ है? तो लॉस एंजलिस में हुआ है। ये आपका कहाँ पड़ता है? यूएसए में पड़ता है। यूएसए का फुल फॉर्म होता है आपका यूनाइटेड स्टेट अमेरिका होता है। क्या होता है? यूनाइटेड स्टेट अमेरिका होता है। संगीत के क्षेत्र में कौन देता है? ये आपका रिकॉर्डिंग एकेडमी देता है। किस भारतीय एल्बम ने यह अवार्ड जीता है? तो this moment ने जीता है, शक्ति बैंड ग्रुप ने। Best global music album award जो पुरस्कार पाए हैं कौन-कौन से लोग? चार लोग पाए हैं। तबला वादक एक जाकिर हुसैन ने पाया है, वायलिन वादक गणेश गोपाल राजगोपाल ने पाया है, गायक शंकर महादेवन पाए हैं। जाकिर हुसैन और बांसुरी वादक संगीत, बांसुरी वादक राजे राकेश चौरसिया ने पश्तो और एज क्या है, एज वी स्पीक के लिए भी ग्रैमी जीता है। दूसरे नंबर का क्वेश्चन देख लीजिए क्या है। दूसरे नंबर का क्वेश्चन देखिए, हाल ही में ब्लाइंड पुरुषों की राष्ट्रीय दृष्टिबाधिता, दृष्टिबाधित टी ट्वेंटी नागेश ट्रॉफी किसने जीता है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर महाराष्ट्र। कौन, किसने जीता है? महाराष्ट्र ने जीता है। हाल ही में अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, हाल ही में Commonwealth attorney and solicitor general conference 2024 का आयोजन कहाँ किया गया है? तो ये आपका किया गया है नई दिल्ली में। देखिए थीम इसका क्या रहा है, cross border challenge in justice delivery, ये आपका थीम रहा है। तो अगर बात करें अटॉर्नी जनरल की तो आपके आर वेंकटारमण जो है ये क्या है, अटॉर्नी जनरल है। सॉलिसिटर जनरल कौन है? तुषार मेहता है। देखिए यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट जान लेते हैं। वाइस प्रेसिडेंट ने सुरक्षा पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का उद्घाटन कहाँ पर किया है? जयपुर में किया है। फूड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन ने किसानों के अधिकारों पर पहले वैश्विक संगोष्ठी का आयोजन कहाँ पर किया गया है? तो ये भारत में किया गया है। बारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन 2023 ये आपका फिजी में आयोजित आयोजन हुआ है। तीसरा विश्व हिंदू सम्मेलन 2023 ये आपका बैंकॉक में आयोजन हुआ है। बैंकॉक की बात करें तो कहाँ पे है? ये आपका थाईलैंड में है। कहाँ पर है? थाईलैंड में। थाईलैंड की राजधानी क्या होती है? बैंकॉक होती है। अगला देखिए इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है। दिसंबर 2023 में भारत अंतर्राष्ट्रीय कपास सलाहकार समिति की इक्यासवीं पूर्ण बैठक की मेजबानी करेगा। पांचवा विश्व कप सम्मेलन जो है ये भारत में हुआ है और भारत में कहाँ पर? बेंगलुरु में। संयुक्त राष्ट्र का पहला जल सम्मेलन न्यूयॉर्क में आयोजित हुआ। दुनिया की पहली मानव रोबोट प्रेस कॉन्फ्रेंस जिनेवा में आयोजित हुआ। India mobile conference sorry mobile congress 2023 ये आपका सातवें नंबर पे रहा। भारत भारत में किसने आयोजित किया, कहाँ पर आयोजित हुआ? ये आपका दिल्ली में। खाद्य सुरक्षा नियम अधिनियम को वैश्विक शिखर सम्मेलन 2023 ये आपका भारत में आयोजित हुआ। अगला क्वेश्चन देख लीजिए क्या है। अगला क्वेश्चन ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नियुक्ति से संबंधित कह सकते हैं। हाल ही में उत्तराखंड हाई कोर्ट की पहली महिला चीफ जस्टिस कौन बनी है? तो रितु बाहरी बनी है। कौन बनी है? रितु बाहरी बनी है। अब देखिए हाई कोर्ट की बात किया गया है तो हाई कोर्ट से संबंधित और महिला, फर्स्ट महिला से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं। तो हाई कोर्ट की पहली महिला जज बनी है अन्ना चांडी, कहाँ की? केरल की। हाई कोर्ट की पहली महिला चीफ जस्टिस कौन बनी है? लीला सेठ, कहाँ की? हिमाचल प्रदेश की। सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला जज फातिमा बीबी बनी है, इनका निधन हो गया है, जो कि पश्चिम बंगाल की ये बनी थी, पश्चिम बंगाल से थी ये। इलाहाबाद हाई कोर्ट के जो जज हैं अरुण भंसाली हैं। गुवाहाटी हाई कोर्ट के विजय बिश्नोई हैं। उड़ीसा हाई कोर्ट के चक्रधारी शरण सिंह हैं। मेघालय हाई कोर्ट के यस वेदनाथन हैं। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, पाँचवें नंबर के क्वेश्चन क्या कह रहा है। हाल ही में रोल्स रॉयस ने भारत में M T U S four thousand समुद्री इंजन बनाने के लिए किसके साथ समझौता किया है? तो राइट आंसर हो जाएगा आपका जी आर एस ई के साथ।
अगला क्वेश्चन है आपका, हाल ही में विश्व वेटलैंड दिवस 2024 का अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ है? तो राइट आंसर हो जाएगा आपका उदयपुर। कहाँ पर? उदयपुर आयोजित हुआ है। देखिए, भारत का पहला वन विश्वविद्यालय ये आपका कहाँ पर खोला गया है? तेलंगाना में खोला गया है। भारत के बाहर पहले योग विश्वविद्यालय कहाँ खोला गया है? अमेरिका में। ऑस्ट्रेलिया के दिकिन विश्वविद्यालय गुजरात के गिफ्ट शहर में अपना परिसर स्थापित करेगा। देश के बाहर सबसे पहले किसा, किसने आईआईटी परिसर खोला और कहां पर? आईआईटी मद्रास तंजानिया के जंजीबार में। नालंदा यूनिवर्सिटी ये आपका बिहार में है। किसने स्थापित किया था? कुमार गुप्त प्रथम ने स्थापित किया था। अगला क्वेश्चन देख लीजिए क्या है कि हाल ही में ब्लाइंड पुरुषों की राष्ट्रीय दृष्टिबाधिता टी ट्वेंटी नागेश ट्रॉफी किसने जीता? आंध्र प्रदेश ने। हमने आपको ये क्वेश्चन बता दिया है, रिपीटेड क्वेश्चन हो गया। आठवें नंबर का क्वेश्चन देख लीजिए क्या कह रहा है। अंतरिम बजट 2024-25 के अनुसार भारतीय सहायता प्राप्त करने वाले वाला शीर्ष देश कौन सा रहा है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा श्रीलंका। सॉरी, देखिए अब हम ट्रॉफी की बात कर लेते हैं। देवघर ट्रॉफी 2022-23 साउथ जोन जी, जीता है ईस्ट जोन को हरा करके। दिलीप ट्रॉफी 2023 का आयोजन साउथ जोन जीता है वेस्ट जोन को हरा करके। रणजी ट्रॉफी 2022-23 ये सौराष्ट्र ने जीता है बंगाल को हरा के। उनसठवां ईरानी ट्रॉफी 2022 और 23 का आयोजन जो हुआ था उसमें शेष भारत ने जीता था और मध्य भारत मध्य प्रदेश आपका को पराजित किया था। साठवां ईरानी ट्रॉफी जो है 2023-24 का शेष भारत ने जीता था सौराष्ट्र को हरा करके। सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी जो है ये 2023 में पंजाब में जीता था बड़ौदा को हरा करके। विजय हजारे ट्रॉफी 2023-24 ये हरियाणा ने जीता है राजस्थान को हरा करके। देखिए अब बात की है हम श्रीलंका की, तो श्रीलंका से देखिए सॉरी यहाँ पर हमने इसका जो क्वेश्चन का आंसर होगा ये श्रीलंका नहीं होगा, ये आपका क्या हो जाएगा? भूटान हो जाएगा। भूटान आपका राइट आंसर हो जाएगा। ये आपका यहाँ से हम इसको इरेज कर देते हैं। हाँ, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा भूटान। भूटान की राजधानी आपकी क्या होती है? थिम्पू होती है। क्या होती है भूटान की राजधानी? थिम्पू होती है। और करेंसी की बात करें तो इंडियन रुपीज एंड न्गुलट्रम चलता है वहां पे।
प्राइम मिनिस्टर की बात करें तो शेरिंग तोबगो है। और किंग वहाँ के राजा कौन है? जिग्मे खेसर नामग्याल वांगचुक है। अब यहाँ पर देख सकते हैं आप भूटान, ये आपका जितना ग्रीन वाला एरिया आपको दिख रहा है और इधर आके ये पहाड़ी इलाका हो गया है, ठीक है, बर्फीला इलाका या पहाड़ी इलाका। और ये आपका जितना भी ग्रीन के अंदर में है ये सब आपका क्या है, भूटान है। देखिए ये हिमालयी क्षेत्र है आपका। और यहाँ पर आपका इंडिया देख सकते हैं और यहाँ से ब्रह्मपुत्र नदी आपकी जा रही है भारत में। अगला क्वेश्चन है आपका, हाल ही में भारत के नए स्वास्थ्य सचिव कौन बने हैं? तो ये आपका अपूर्व चंद्रा बने हैं। कौन बने हैं? अपूर्व चंद्रा। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है और लास्ट क्वेश्चन है, हाल नहीं, हाल लास्ट नहीं है, अभी एक क्वेश्चन और है। हाल ही में श्रीलंका ने अपना स्वतंत्रता दिवस कब मनाया है? तो 4 फरवरी को मनाया है। थीम की बात करेंगे तो थीम इसका let's build build a sorry build है ए न्यू कंट्री है। अब कुछ इंपॉर्टेंट हम दिवस देख लेते हैं। एक फरवरी को आपको इंडियन कोस्ट गार्ड दिवस मनाया जाता है। कल्पना चावला का डेथ एनिवर्सरी एनिवर्सरी भी मनाया जाता है। सेकेंड फरवरी को वर्ल्ड वैलेंटाइन डे मनाया जाता है और चार फरवरी को आपका वर्ल्ड कैंसर डे मनाया जाता है। छः फरवरी को आपका international day of zero tolerance to female genital mutilation मनाया जाता है। सात फरवरी को सफर internet day, second day of the second week of February मना भी मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है। अगला क्वेश्चन आपका बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। हाल ही में राजस्थान हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस कौन बने हैं? तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा यम यम श्रीवास्तव। आप यहाँ पर इनका इमेज भी देख सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो कैसा लगा हो, वीडियो को बारे में कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। वीडियो को अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर जरूर कीजिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।